हमारे अगले फाइनलिस कुछ ऐसा करते हैं जो बहुत ही युनीक है रेट से कला उरिसा के इन सैंड अनिमेटर्स ने एक ऐसी कला को अपनाया है जिसमें ना सिर्फ एक सोशल मेसेज है बलकि देखने में भी बहुत एंटर्टेनिंग लगता है रेट और अपनी उंगलियों के माधियम से ये वो कुछ कह जाते हैं जो हम शायद कागर्स कलम से नहीं कह पाते हैं हम लोग पहले आये थे तो हमें पता ही नहीं था लोग पसंद करेंगे या नहीं एक्सिलेंट टीम बॉर्क वेरी वेल गाथ सर्मी फाइनल्स में उनका जो 26-11 के उपर का एक्स आउस ते रुला दिया रखावाद आज शायद आपको भी नहीं पता आपने क्या किया है मैं आप लोगों के लिए खड़े हो के ताली बजाना चाहता हुआ मैं बहुत कुछ वो फिनाले में आए है और उमीद कर दियू कि अच्छा परफॉम्स दे अब हमें फाइनल में कुछ तो एसा तरना है जैसे जजस और जन्ता दोनों इंप्रेसो के हमें ज्यादा से ज्यादा बोटे प्लीज वल्कम दे सैंड अनिमेटर्स रम औरिसा जो कह रहे हैं कि आज मानवता ही धर्म है मानवस कुमार साहू एंड ग्रूप हूँ तो माटी का एक दाना सूरज का एक फूल हूँ मैं चांद की चादर में लिप्टा सा आस्मा की धूल हूँ मैं भेजा क्यों मुझे धर्ती पर तारो की मैं हूँ मुस्कान अब रोता हूँ कुछ कह नहीं पाता बस होता हूँ और हैरान मेरी ननी आके देखे इमारतों में बनता संसार चांद को मामा ये नहीं कहते इनके खिलोने है तलवार मंदिर मस्जिद चर्च गुर्दवारे भगवान के घर ही है ये असारे और मेरी ननी आखों को तो सब एक जैसी दिखते हैं ना मैं समझू दर्शन चादर धर्दी परवत चड़िया सागर मुझे तो बस इनसे है खेलना बड़े क्यों नहीं समझते हैं मेड़ा बड़े पर-दो घर राष ऑफे पर-दो पर-दो कि एक कुंकार सफना करता पुरक निर्पो मिर्वैर अकार मूरत अजुनी सैभन गुर्परसाद जप आज सच जुगाज सच है भी सच नानक हो सी भी सच कि व सची आरा हो ये कि व कुड़े तुटे पालो हुकम रजाई चलना नानक लिख्या आना अम्मी हो या मा लोरी तो उतनी ही मेटी होती है नाम में क्या है और लखीरों से दुनिया ही चोटी होती है मेरे सिर पर ना टीका ना टोपी मैं ना जानू भजन ना ही आजान नाम ए राम नाम ए रहीम मैं हूँ सब और बस एक इनसान इश्वर अला तेरे नाम सब को सन्मति दे भगवान इश्वर अला तेरे नाम सब को सन्मति दे भगवान बानस कुबार साहू एंग्रूप जोर दर तालिया इनके लिए सुनाली जी आपको इनके आज की परफॉर्मस के बार में क्या कहना है आप हमेशा ही बहुत अच्छे मेसेजिस देते हैं आपकी कला के थ्रूँ काश मैं इस आर्ट को फ्रेम करके रख सकती लेकिन मुझे रखता है कि अट लीस्ट आप फिनाले तक आए हैं जितना लोग आपको और देखेंगे ये मेसेज और स्प्रेड होगा उतनी ही ये बात अच्छी है हमारे लिए हमारी अगली जनरेशन के लिए हमारे देश के लिए थैंक यू सो मच फ़र दिस मेसेज़ थैंक यू साजिद भाई एक निर्देशक के तौर पर क्या कहना चाहते हैं हिंदू-मुस्लिम सीक हिसाई हम सब हैं भाई भाई और सच बात यह है कि आप जिस सिंप्ल किरिण जी इसे देखा जाता है कि इंसान भी मिटी से बनता और मिटी से इनकी कला उभरती है तो क्या लगता है कि कितना करीब मनुष्य होना चाहिए इनकी कला के सार से यही मैं बिलकुल कहने वाली थी कि जर्रे जर्रे को लेकर उससे कला बनाते हैं और इस देश के जितने भी लोग है उनके मन में जो भी बात है दुनिया को लेकर उसे इतनी खुबसूरती से इतनी सादगी से आप एक दृश्य हमारे लिए बना देते हैं और हम थोड़ी दे के लिए बिलकुल उसमें विलीन हो जाते हैं और हमारे लिए समय जैसे थम सजाता है वेरी वेल दान वेरी एंक्यों मैं थैंक्यू जैस चोटे-चोटे सान पार्टिकल्स को यूज करके इनोने कला कृती बनाई है लेकिन अब चोटे-चोटे बटन है आपके वोटिंग पै साजित भाइ अब आपके बारी अनादा नाइन पॉइंट्स चिरन जी नाइन पॉइंट्स पॉइंट्स को मारस कुमार साहू एंग्रूप आपको बोलतो हैं कम सुनते हैं क्योंकि आपकी तस्वीरें बहुत बाते करती हैं अब यह शन आपका है हिंदुस्तान की जनता से आपको पुछ बोलना है यह जो हमारे जो आट फॉर्म एक नया आट तुरू मैं यही आप सारे देश से ये प्राथना करता हूं मारस कुमार साहू एंग्रूप के इस इंक्रडबल सान अनमेशन आट को देश की सबसे एंटिट इन अट बनाना चाते हैं तो एसमेस कीजे एंगी तुपाच्छे आट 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 दो एंगी तो 56882 मारस कुमार सा क्छर आट आट दो एंगी तुबलल गला किया एंग सारे आट और सा को एंगी तो 59882 मारस कावा और सी तो 52sh